हेलो बच्चों, कैसे हो आप? आज हम इंग्लिश का 37 चैप्टर करेंगे जिसका नाम है Ryokan and the starfish. ठीक है बच्चों, ये हम करने वाले हैं, हम आखिरी चैप्टर पर आ गए हैं इंग्लिश के। इससे पहले आप देख सकते हो बाकी चैप्टर्स, ओके। और इस वीडियो के आखिरी में मैं इसके क्वेश्चंस भी दूंगा, ठीक है, तो आप वीडियो आखिरी तक ज़रूर देखना। लेकिन इससे पहले अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को प्रेस कर दो ताकि आपको हमारे नए नए वीडियोस मिले। और इस वीडियो से पहले मैंने बाकी चैप्टर्स दे के उसके क्वेश्चंस भी दे दिए, अगर आप नहीं देखो तो वो पहले देख लो। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट सेक्शन में मैंने एक प्लेलिस्ट का लिंक दिया है चौथी क्लास का, उस पर आप क्लिक करोगे तो आपको सारे वीडियोज़ मिल जाएंगे फोर्थ स्टैंडर्ड के, ठीक है। चलो अभी स्टार्ट करते हैं, देखते क्या है। Ryokan and the starfish. Ryokan, देखो बच्चों, ये एक आदमी का नाम है, ठीक है। starfish क्या होती है देखो बच्चों, ये हम इसको starfish बोलते हैं, ये स्टार जैसी दिखती है, मछली रहती है, ठीक है, पानी में ये रहती है, ओके। Ryokan और starfish, देखते हैं इनके बारे में क्या दिया हुआ है। Ryokan was a monk who lived in Japan. Monk मतलब बच्चों क्या होता है? मॉन्क मतलब आप बोल सकते हो साधु, ठीक है। और लिव्ड मतलब बच्चों रहना, जापान एक जगह का नाम है। यहाँ पे क्या बोला है कि जो ये Ryokan, ये जो थे, ये एक साधु थे जो जापान में रहते थे, ठीक है। He was a well known teacher and a poet and a calligrapher. Well known मतलब बच्चों आप बोल सकते हो जाने माने, टीचर मतलब शिक्षक, पोएट मतलब बच्चों कवि, कैलीग्राफर क्या होता है बच्चों, जो ब-, जिसकी हैंडराइटिंग, जिसकी लिखावट बहुत ज़्यादा अच्छी रहती है उसको हम कैलीग्राफर बोलते हैं। तो यहाँ पे क्या बोला है कि वो एक बहुत ही ज़्यादा जाने माने, अ, टीचर थे और एक कवि थे, और वो एक ब-, उनकी जो हैंडराइटिंग थी वो बहुत अच्छी थी, जिनको हम कैलीग्राफर बोलते हैं, ठीक है। आगे देखते क्या है। One day he was walking on the beach and he saw that hundreds of starfish had been washed ashore in a storm. One day मतलब बच्चों एक दिन, वॉकिंग मतलब चलना, बीच मतलब बच्चों समुद्र, सौ मतलब देखना, हंड्रेड्स मतलब बच्चों आप बोल सकते हो सौ, starfish बच्चों ये है starfish, वॉश मतलब बच्चों आप बोल सकते हो, अ, अ, धुला जाना या तो बा-, बहा ले जाना, अशोर मतलब बच्चों आप बोल सकते हो तट पर, आप बोल सकते हो किनारा, ठीक है। स्टॉर्म मतलब बच्चों तूफान। यहाँ पे क्या बोला कि एक दिन जो वो मॉन्क है Ryokan, वो चल रहे थे समुद्र के किनारे और उन्होंने देख-, देखा कि बहुत सारी कम से कम सौ starfish, अ, वो, अ, पानी उनको बहा के लाके, अ, किनारे पे, अ, छोड़ दिया है। The storm had blown over and starfish were dying in the hot sun. Storm मतलब बच्चों तूफान, अ, starfish ये है बच्चों देखो डाइंग मतलब मरना, हॉट मतलब गर्म, सन मतलब सूरज। अब यहाँ पे क्या बोला है कि जो वो तूफान था वो उसने तो starfish को बहा कर बाहर कर दिया था समुद्र से, तो अब वो गर्म जो सूरज है उसमें अब वो मर रही थी। Ryokan began to pick To pick up the starfish one by one. Ryokan बच्चों, वो जो मोंक है उनका नाम है बिगन मतलब बच्चों शुरू, पिक मतलब उठाना, वन बाय वन मतलब बच्चों एक एक करके, मतलब बच्चों की जो Ryokan थे अब वो क्या किए, वो एक एक करके starfish को उठाने लगे। He threw them, he threw them back in the sea. Threw मतलब बच्चों, बच्चों फेंकना, देम मतलब उन्हें, सी मतलब समुंदर, बैक मतलब बच्चों वापिस। यहाँ पे क्या बोला है कि वो जो मोंक थे Ryokan, अब वो क्या किए, starfish को अब वो समुंदर में फेंकने लगे। आगे देखो क्या है, What's the use said his disciple who was watching Ryokan. What मतलब बच्चों क्या, यूज मतलब बच्चों आप बच्चों इस्तेमाल, डिसिपल मतलब बच्चों शिष्य, ठीक है, उनका जो शिष्य था, उनका जो चेला था, ठीक है, वॉचिंग मतलब देखना, मतलब बच्चों देखो एक जो चेला था उनका, वो उनको देख रहा, शिष्य जो था उनको देख रहा था, तो वो बोला कि इसका क्या फायदा है, तो वो ऐसा बोल रहा था। तो देखो वो आगे क्या बोल रहे हैं अभी Ryokan, there are hundreds of fish dying, throwing back a few of them will not make any difference. Hundreds मतलब बच्चों आप बोल सकते हो सौ, फिश मतलब बच्चों मछली, डाइंग मतलब मरना, थ्रोइंग मतलब बच्चों फेंकना, बैक मतलब वापिस, फ्यू मतलब बच्चों कुछ, देम मतलब उन्हें, नॉट मतलब बच्चों नहीं, मेक मतलब बच्चों आप बोल सकते हो बनाना, डिफरेंस मतलब बच्चों आप बोल सकते हो अंतर। अब देखो जो उनका शिष्य था वो और क्या शिष्य जो उनका है वो और क्या बोल रहा है, देखो वो और बोल रहा है कि यहाँ पे कम से कम सौ ऐसी मछलियां हैं जो मर रही हैं, तो इनको वापस समुद्र में फेंकने से कुछ बड़ा अंतर नहीं होगा, कुछ बड़ा फर्क नहीं पड़ेगा। तो देखो अभी वो क्या बोल रहे हैं, Ryokan picked up another fish. Ryokan मतलब बच्चों वो जो साधु थे वो, पिक मतलब बच्चों उठाना, अनदर मतलब दूसरी, फिश मतलब मछली। अब जो उस मोंक थे, वो जो साधु थे Ryokan, उन्होंने क्या किया, एक दूसरी मछली को उठा लिया। और फिर देखो आगे वो क्या बोल रहे हैं, it will make a difference to this little fish said Ryokan throwing the fish back into the sea. Make मतलब बच्चों आप बोल सकते हो बनाना, डिफरेंस मतलब बच्चों अंतर, लिटिल मतलब बच्चों छोटी, फिश मतलब मछली, थ्रोइंग मतलब फेंकना, बैक मतलब बच्चों वापस, सी मतलब समुंदर। अब देखो वो क्या बोल रहे हैं Ryokan, वो बोल रहे हैं कि ये, ये जो छोटी सी मछली है इसके लिए बहुत बड़ा अंतर होगा, ये बोल के उन्होंने उस मछली को वापस समुद्र में फेंक दिया। ठीक है, देखो बच्चों इससे हमें ये यहाँ पे क्यों उन्होंने ऐसा बोला है, क्योंकि देखो जो वो एक मछली है वो मर रही है, उन्होंने उसको उठा के समुद्र में फेंक दिया है, तो वो मछली के लिए ज़िंदगी और मौत का सवाल था। अगर उन, वो तो मछली अगर फेंक दिया तो वो मछली जी जाएगी, तो उसके लिए तो बहुत बड़ा अंतर रहेगा। तो वही यही यहाँ वही यहाँ पे बोलना चाहते हैं कि अगर सौ में से वो एक को उठा के फेंकेंगे तो वो मछली के लिए बहुत ही ज़्यादा बड़ा अंतर रहेगा, क्योंकि वो, वो मरेगी नहीं, वो जी जाएगी पानी में जाके। ठीक है, तो यहाँ पे वो यही बोलना चाहते थे। आगे देखो आपको ये लास्ट में क्या है, when help is needed it is important to give whatever help you can give. When मतलब बच्चों जब, हेल्प मतलब मदद, नीड मतलब बच्चों ज़रूरत, इंपॉर्टेंट मतलब बच्चों आप बोल सकते हो खास, गिव मतलब बच्चों देना, वॉट मतलब बच्चों जो भी, हेल्प मतलब मदद, गिव मतलब देना। यहाँ पे देखो क्या बोला है कि जब किसी को मदद की ज़रूरत रहे तो ये ज़रूरी है कि आप जो भी थोड़ी मोड़ी हेल्प कर सकते हो तो वो आपको करना चाहिए, ठीक है। तो बच्चों यहाँ पे हमारा चैप्टर कंप्लीट हो गया है ये। अभी देखो मैं आपको क्वेश्चन देता हूँ, मैंने आपके लिए लिख के रखा, पेंसिल और बुक लेके बैठे और फटाफट लिख लो, ओके। चलो स्टार्ट करते हैं अभी।
तो देखो बच्चों यहाँ पे मैंने आपके लिए लिख कर रखा है, देखो नाम क्या है, Ryokan and the starfish. इसमें देखो पहला क्या है, गिव मीनिंग मतलब शब्दार्थ। पहला क्या है देखो, कैलीग्राफर। कैलीग्राफर मतलब क्या होता है बच्चों, someone who knows the art of fine handwriting, मतलब बच्चों ऐसा इंसान जिसकी हैंडराइटिंग बहुत ही ज़्यादा अच्छी हो, बहुत ही ज़्यादा सुंदर हो। अशोर, अशोर मतलब बच्चों ऑन the shore आप बोल सकते हो तट, ठीक है, किनारा जो रहता है तट हम उसको बोलते हैं समुद्र का। थर्ड है मोंक। मोंक मतलब बच्चे क्या होता है, member of a religious group of men who lived apart from other people and do not marry और हैव पर्सनल पोजीशन। मतलब बच्चों एक ऐसा इंसान जो आ, समाज से दूर रहता हो, अलग रहता हो और वो कभी शादी ये सब नहीं करता हो और उसकी कोई आ, उसमें लालच ये सब नहीं हो। या आप सिंपल शब्दों में बोल सकते हो बच्चों जो रहते हैं आप बोल सकते हो साधु, साधु जैसे रहते हैं मॉन्क, ठीक है। आगे देखते हैं आपको क्या है, सेकंड में देखो आपको क्या दिया हुआ है यहाँ पे। सेकंड में आपको आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस। पहला क्या है देखो, A what did Ryokan see on the beach, मतलब बच्चों जो Ryokan है उन्होंने समुद्र के किनारे क्या देखा। आंसर क्या है, on the beach Ryokan saw hundreds of starfish that had been washed ashore in a storm. मतलब बच्चों Ryokan ने समुद्र के किनारे देखा कि वहाँ पे ऐसी सौ starfish पड़ी हुई है जो जिस जिसे तूफान ने बहा के समुद्र के किनारे ला दिया था। बी है what did he do, मतलब बच्चों उन्होंने क्या किया। आंसर क्या है, Ryokan picked up the starfish one by one and threw them back in the sea. मतलब बच्चों Ryokan ने क्या किया, उन्होंने एक एक करके starfish को उठाया और उसको वापस समुद्र में फेंक दिया, ठीक है। अभी देखो आपको सी में क्या है, वो what did he mean by it will make a difference to this little star fish, मतलब बच्चों uh, कि इस छोटी सी मछली के लिए uh, ये बहुत अंतर होगा, इसका मतलब क्या था, उन्होंने ऐसा क्यों बोला था। आंसर क्या है, it means that if he throws the fish back into the sea it will live. मतलब बच्चों उनका मतलब ये था कि अगर वो इस छोटी सी मछली को वापस समुद्र में फेंक दे तो वो जी जी जाएगी ना कि मरेगी। If he does not help the fish it will die. अगर उन्होंने उस मछली को वापस उठा के समुद्र में नहीं फेंका या तो मदद नहीं की तो वो मर जाएगी। So his action will make a big difference to the fish that he has helped. मतलब बच्चों तो उनका ये जो एक्शन है उन, उन, वो जो कर रहे हैं इससे ये मछली के लिए बहुत बड़ा अंतर रहेगा, क्योंकि उसके जीने और मरने का सवाल रहेगा। अगर वो नहीं फेंकेंगे तो वो मर जाएगी, अगर वो फेंक देंगे तो जाके पानी में जीवित रह जाएगी। तो उसके लिए ज़िंदगी और मौत का सवाल है, तो उसके लिए बहुत बड़ा अंतर है। ओके, आगे देखो क्या है।
आगे है आपको डी में है, do you agree with the Ryokan did और do you feel he was wasting his time. मतलब बच्चों क्या आप आ, क्या आप सहमत हो जो Ryokan ने किया था या आपको लगता है वो अपना टाइम बर्बाद कर रहे थे? आंसर क्या है, I fully agree with what Ryokan did. मतलब बच्चों मुझे, मैं पूरी तरीके से सहमत हूँ जो Ryokan ने उन्होंने किया था। We must try to help wherever and whenever possible because that help will make a big difference to the receiver. It will also make us feel good. मतलब बच्चों कि हमें हमेशा कहीं भी या कभी भी अगर पॉसिबल हो, संभव हो तो हमें मदद करनी चाहिए, क्योंकि ये छोटी सी हमारी जो मदद है वो दूसरों के लिए बहुत बड़ी मदद, बहुत बड़ी मदद रहती है वो, और वो उससे उन्हें बहुत अच्छा भी लगता है। हमारे लिए वो छोटी चीज़ रहती है लेकिन उनके लिए वो बड़ी रहती है, ठीक है। चलो अभी आगे देखते हैं क्या है। लास्ट में देखो आपको क्या देखा है, make a resolution to offer at least little help every day to someone who needed. मतलब बच्चों आपको छोटा सा रिजोल्यूशन बनाना है जिससे आप दूसरों की मदद कर सको, ठीक है। तो देखो मैंने तीन लिखा है, आप चाहो तो और भी बना सकते हो। पहले क्या देखो, फीड टू हंग्री पीपल, मतलब बच्चों रोज़ दो लोगों को खाना खिलाओ जो भूखे हैं, ठीक है, ये आप कर सकते हो। सेकंड है donate half of the clothes to the poor people, मतलब बच्चों कि अपने आधे कपड़े गरीब में बांट दो। थर्ड है offer some help to those who are in need, मतलब बच्चों उन लोगों की मदद करो जिनको मदद की ज़रूरत हो। तो देखो इस तरीके से हम दूसरों की मदद थोड़ी बहुत कर सकते हैं, इसमें से अगर हम एक भी करें तो ठीक है। तो बच्चों यहाँ पे हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो गया है और इसके साथ साथ हमारा इंग्लिश का पोर्शन भी कंप्लीट हो गया है। ओके, अभी तो अगले वीडियो में मैं आपको बाकी चैप्टर्स के भी आंसर्स दूंगा, बाकी सब्जेक्ट्स के, और एक्सप्लेन भी करूंगा, ठीक है। मिलते हैं अभी अगली वीडियो में, और आप इस वीडियो को अच्छे से पढ़ लो, लर्न कर लो, ताकि अगर आपका टेस्ट हो तो आपके फुल मार्क्स आए। ओके, तब तक के लिए गुड बाय। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो एंड चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.